पार्लर्स में इन मेथड्स को यूज़ करते हुए गर्मियों में affordable and long lasting makeup base बनाई जाती है और इन्हीं सेम प्रोडक्ट्स के साथ आप party makeup और bridal makeup base दोनों बना सकते हैं। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं Anum Ehsaan और आज आपके साथ मैं समर स्पेशल वीडियो शेयर करने वाली हूं जो कि बहुत ही रिक्वेस्टेड है, बहुत इंतहाई अफोर्डेबल प्रोडक्ट्स के साथ, बहुत ही कम कीमत प्रोडक्ट्स के साथ आपने किस तरीके से party makeup और bridal makeup base बनानी है, प्रोफेशनल मेथड शेयर करूंगी आपके साथ। और जो टिप्स मैं आपको बताने लगी हूँ आपने उनको गौर से समझना है, उनको एज it is follow करना है। इंशाल्लाह आपकी बेस लॉन्ग लास्टिंग और बहुत ज़बरदस्त बनेगी और सबसे अच्छी बात बहुत कम कीमत में बन जाएगी। ठीक है, जो लोग बहुत महंगी महंगी प्रोडक्ट्स अफोर्ड नहीं कर सकते, ख़ास तौर पर ये वीडियो उनके लिए बनाई है। सो आपने वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है और इन तमाम प्रोडक्ट्स के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूँगी। इन केस आपको कोई भी चीज़ चाहिए तो आप लोग वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। चलें जी, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। फर्स्ट मेथड में मैं आपको party makeup base बनाना सिखा रही हूँ। हमारी वीडियो की मेन हाईलाइट है मैक की प्रोडक्ट। Mac Base ही हम यूज़ करेंगे party makeup में भी और bridal makeup base के अंदर भी, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल होती है और ये बहुत ज़्यादा लड़कियों के पास ऑलरेडी मौजूद होगी। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, सबसे पहले यहाँ पर प्राइमर लगा लिया। ये Miss रोज़ का पर्ल प्राइमर है। इसको लगाने के बाद आपने स्किन को दो मिनट का रेस्ट देना। कभी भी प्राइमर के बाद डायरेक्टली बेस नहीं अप्लाई करते, बेस केकी हो जाती है, ख़राब हो जाती है और लॉन्ग लास्टिंग भी नहीं रहती। अच्छा, जिसके बाद मैं यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने मुझसे कहा कि आपने Mac Base के साथ लिक्विड फाउंडेशन को अप्लाई करने का मेथड नहीं बताया। तो जो नॉर्मल लिक्विड फाउंडेशन होती है वो Mac Base के साथ कभी भी यूज़ नहीं हो सकती, आपकी बेस फट जाएगी, स्टे नहीं करेगी, लॉन्ग लास्टिंग नहीं रहेगी। आपने क्या करना है, मैट फाउंडेशन यूज़ करनी है। कोई सी भी लिक्विड मैट फाउंडेशन यूज़ कर लें। मैं यहाँ पर Miss रोज़ की यूज़ कर रही हूँ, आप कोई सी भी यूज़ कर सकते हो जो भी आपके पास अवेलेबल है। बस आपने यही ख्याल रखना है कि इसकी मिकदार बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, मुनासिब सी मिकदार लगाएं। गर्मियों में कभी भी makeup की मिकदार को ओवर नहीं रखते, ज़रूरत से ज़्यादा नहीं रखते, वरना बेस आपकी ख़राब हो जाती है, लॉन्ग लास्टिंग नहीं रहती। ये छोटी छोटी टिप्स होती हैं, इनको फॉलो किया करें। मुनासिब सी हल्की सी मिकदार आपने लिक्विड फाउंडेशन के लगाए, लिक्विड मैट फाउंडेशन की। उसके बाद आपने क्या करना है, मैक की बेस को अप्लाई करना है। अच्छा जी, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक क्वेश्चन का आंसर कर देती हूँ जो आप लोग बहुत ज़्यादा कमेंट्स में पूछते रहते हो कि हमारी स्किन जो है ना क्रीम्स लगा लगा के ख़राब हो गई है और रेड हो गई है, बिल्कुल भी ठीक नहीं, स्किन का जो बैरियर है वो हट गया, तो अब ये कैसे ठीक होगा। मुझे ये क्वेश्चन लातादाद बार रिसीव हुआ है, तो मैंने आपके साथ ये प्रोडक्ट शेयर करनी है। X F O skin repair serum है ये, ठीक है, और ये स्पेशली यूज़ होता है आपकी स्किन के बैरियर को रिस्टोर करने के लिए। आपकी स्किन पर जो भी रिएक्शन हुआ है, ठीक है, रेडनेस हुई है, पिंपल्स हो गए, एक्नी हो गए, बाज़ औक़ात लोगों को makeup से भी एक्नी हो जाती है, ठीक है, जो लोग ब्रशेज़ का वॉश करने का ख्याल नहीं रखते, या फिर बाज़ औक़ात सैलॉन्स में ऐसा होता है कि एक दूसरों दूसरे को ब्रशेज़ लगा देते हैं, किसी एक को एक्नी है, दूसरे को भी सेम ब्रश से makeup कर दिया तो उसको एक्नी हो जाती है। अच्छे सैलॉन्स में इस सीरम को यूज़ किया जा रहा है तभी वहाँ से आपको makeup कराने से पिंपल्स वगैरह नहीं होते, जबकि कुछ लड़कियाँ जो अपने सैलॉन्स में इसको यूज़ नहीं कर रही वहाँ पर आपको ये पिंपल्स की शिकायत हो जाती है।
सो जो लोग अभी तक इसको अपने सैलून्स में यूज़ नहीं कर रहे तो आपको ये रख लेना चाहिए, ठीक है। और ये हमेशा रोज़ वाटर के साथ इस्तेमाल होता है। ड्राई स्किन के ऊपर कभी भी सीरम इस्तेमाल नहीं किया जाता तो आपको रिज़ल्ट नहीं मिलते इतने अच्छे, ठीक है। आपने रोज़ वाटर के साथ स्किन को हल्का हल्का सा डैम्प करना है, उसके बाद आपने सीरम को अप्लाई करना है और ये आपके प्राइमर का भी काम करता है, ठीक है। ये आपको पिंपल से भी बचाता है, ये आपकी स्किन को भी रिपेयर करता है। अगर आपको सनबर्न हो गया है, एक्नी हो गई है, कोई भी स्किन रिएक्शन किसी भी प्रोडक्ट से हो गया है तो ये प्रोडक्ट सब लड़कियों के पास होनी चाहिए। यहीं पे स्क्रीनशॉट आप इसका ले लें, ठीक है। इसका नाम है, एक प्रोडक्ट है रॉयल रोज़ वाटर और इसमें ये आम रोज़ वाटर नहीं है, ठीक है, वरना रोज़ वाटर मेरे पास और भी बहुत से पड़े हुए हैं। इसमें जो है ना विटामिन्स डले हुए हैं जो आपकी स्किन हीलिंग में हेल्प करते हैं और साथ में ये है X F O skin repair serum, ठीक है। इनका स्क्रीनशॉट ले लें। इसकी वेबसाइट का मुझे आइडिया नहीं, I think नहीं है वेबसाइट, या पता नहीं होगी भी तो मुझे नहीं पता। और मैंने यहाँ जहाँ से मंगवाया है ना उसका WhatsApp नंबर मैं आपको दे दूँगी, तो ईजी रह जाएगा आपके लिए, ठीक है। आप लोगों ने मंगवाना हो तो मंगवा लेना, ठीक है जी। तो अब जितनी भी लड़कियों के क्वेश्चंस थे वो यहाँ पे क्लियर हो गए हैं। उसके अलावा भी आपको कोई इशू हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, मैं आपको गाइड कर दूँगी। चलें जी, party makeup base में लिक्विड फाउंडेशन हमारी अच्छे से अप्लाई हो गई थी, उसके बाद हमने Mac Base अप्लाई करनी है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक प्रोफेशनल टिप देने लगी हूँ कि लिक्विड मैट फाउंडेशन अप्लाई करने के बाद आपने कभी भी डायरेक्टली Mac Base अप्लाई नहीं करनी। यहाँ पर भी आपको एक प्रोफेशनल ट्रिक यूज़ करनी पड़ेगी, वो ये है कि आपने लूज़ पाउडर, हल्का सा लूज़ पाउडर अप्लाई करना है, बहुत ज़्यादा नहीं, ब्रश की हेल्प से हल्का सा लेकर आपने अपनी बेस को इससे सेट कर लेना है, ठीक है। ये छोटी छोटी सी टिप्स होती हैं जो आपकी बेस को लॉन्ग लास्टिंग बनाती हैं और बेसिस में यही फ़र्क होता है प्रोफेशनल बेस में और एक आम जो लड़की होती है बेस बनाती है उसमें यही डिफरेंस होता है। छोटी छोटी सी टिप्स होती हैं जो बहुत अच्छा रिजल्ट लेके आती हैं। लूज़ पाउडर मैंने ओ टू ओ का यूज़ किया है। अगेन सारी प्रोडक्ट्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहाँ पर चेक कर लिया करें, कमेंट्स में भी मैं इंशाल्लाह दे दूँगी। तो यहाँ पर इसको अप्लाई करने के बाद हमने बेस को सेट कर लिए। अब बारी आती है हमारी Mac Base को अप्लाई करने की, और उसको अप्लाई करने के लिए मैं यहाँ पर वेट स्पॉन्ज यूज़ करूँगी। ये मार्केट से आपको ईजिली मिल जाता है और ये वेट बेसिस को अप्लाई करने के लिए ही यूज़ होता है। आपने इसमें से जो है ना इसको पानी में डिबोना है और इसको आधा निचोड़ लेना है, यानी कि इसमें थोड़ा सा पानी होना भी चाहिए, बिल्कुल ड्राई भी ना हो ये, लेकिन बहुत ज़्यादा पानी भी इसके अंदर नहीं होना चाहिए, मुनासिब सी मिकदार। आपने इसके बाद पैन केक पर इसको रब करना है और मुनासिब से पैन केक की मिकदार लेनी है। अगेन यहाँ पर भी आपने जिस तरह से लिक्विड फाउंडेशन को भी एक आ, आ, कम मिकदार में लगाया था, आपने Mac Base को भी इसी तरीके से थोड़ा ही लगाना है, बहुत ज़्यादा नहीं अप्लाई कर देना। एक तो party makeup base बहुत ज़्यादा हैवी अच्छी नहीं लगती, दूसरी बात यह है कि गर्मियों में वैसे भी हैवी हैवी makeup बेसिस अच्छी नहीं लगती, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको इतना अच्छे से ब्लेंड करूँगी कि ये स्किन के साथ बहुत ज़बरदस्त तरीके से सेट हो जाएगी और आपको प्रॉपर शाइन नज़र आएगी बेस के अंदर, ठीक है जी। तो आपने इसको अच्छे से सेट कर लेना है और अच्छे से सेट करने के बाद जब आपको बिल्कुल सेटिस्फेक्शन हो जाए कि बेस सारी एक जैसी हो गई है, उसके बाद आपने क्या करना है, अब आपको यहाँ पर बेस में प्रॉपर शाइन भी नज़र आ रही है। आपने लेना है ब्यूटी ब्लेंडर और उसकी हेल्प से इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेना है ताकि कोई भी कमी ना रह जाए बेस में, बहुत अच्छे से सेट हो जाए। और लास्ट पर आपने लूज़ पाउडर से इस बेस को अच्छे से सेट कर लेना है, ठीक है। स्पंज से दबा दबा के लूज़ पाउडर लगा दें और जो भी एक्स्ट्रा लग जाएगा तो उसको हम ब्रश की हेल्प से डस्ट ऑफ कर देंगे। हमारी बेस यहाँ पर फाइनल हो चुकी है और लास्ट में आप फिक्सिंग स्प्रे ज़रूर गर्मियों में यूज़ किया करें, आपकी बेस बहुत अच्छी सेट हो जाती है इससे, ठीक है। इससे भी काफ़ी हद तक वाटर प्रूफ होती है और स्वेट प्रूफ हो जाती है, लेकिन दूर से स्प्रे किया करें और स्प्रे करने के बाद आपने इसको आ, कुछ भी नहीं छेड़ना, ना इसके ऊपर स्पंज लगाना है, ना ब्रश, कुछ भी ऐसे ही छोड़ देना है। तो party makeup base हमारी यहाँ पर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। चलें देख लेते हैं सेकंड मेथड जो कि है bridal makeup base का। Bridal makeup में भी हम मैक की बेस ही यूज़ करेंगे, लेकिन थोड़ा सा मेथड यहाँ पर डिफरेंट होगा। सबसे पहले कर लेनी है स्किन प्रेप। आपने अपनी ब्राइड की अच्छे से स्किन प्रेप कर लेनी है। सबसे पहले मैंने रोज़ वाटर स्प्रे किया, ये वही रोज़ वाटर है जो मैंने आपको पहले वीडियो में दिखाया, ठीक है। उसके बाद हमने सीरम अप्लाई कर लिया ताकि आपकी ब्राइड को फंक्शंस के बाद कोई भी इन्फेक्शन ना हो, कोई भी पिंपल्स वगैरह ना हो, किसी भी किस्म के, ना ब्रश से ना स्पॉन्ज से, किसी भी चीज़ से, ठीक है। तो आपकी स्किन बहुत अच्छे से रेडी हो जाएगी। तो आपने अब यहाँ पर जो है ना टीवी पेंट स्टिक का इस्तेमाल करना है। टीवी स्टिक की जगह आप कोई भी क्रीम बेस, हांडी बेस यूज़ कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा रिकमेंडेड यही होता है कि आप टीवी पेंट स्टिक ही इस्तेमाल करें। और आपको मैं बारहा बता चुकी हूँ, कई बार बता चुकी हूँ कि टीवी पेंट स्टिक से पहले हमने कोई भी प्राइमर यूज़ नहीं करना होता। तो हमने जो सीरम अप्लाई किया ना, यही प्राइमर का काम करेगा और हमें अलग से कोई भी प्राइमर यूज़ नहीं करना पड़ेगा। हम डायरेक्ट स्टिक अप्लाई करेंगे। स्टिक की मिकदार भी मुनासिब रखेंगे, बहुत हैवी स्टिक की एप्लीकेशन नहीं करेंगे, ठीक है। मुनासिब सी मिकदार करेंगे। आधा बेस का काम यहाँ पर स्टिक करेगी और आधा बाकी का काम जो है ना वो Mac Base करेगी। तो आपने इसको अप्लाई करना है, बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लेना है, दो तीन मिनट लगा के। स्टिक आपको पता है ना क्रीमी होती है, लिक्विड नहीं होती, क्रीमी होती है और थिक होती है थोड़ी सी, तो आपको इसको ब्लेंड करने में टाइम लगाना पड़ता है। जितना अच्छा ब्लेंड करेंगे, जितना ज़्यादा ब्लेंड करेंगे, बेस उतनी फ्लॉलेस बनेगी। इसको अच्छे से ब्लेंड करने के बाद अब आती है बारी हमारी यहाँ पर Mac Base को अप्लाई करने की। तो Mac Base को आप ब्रश से भी अप्लाई कर सकते हैं, स्पॉन्ज से भी अप्लाई कर सकते हैं। Bridal base पे मैं प्रेफर करती हूँ कि आप ब्रश से अप्लाई करो। यहाँ पर पेस्ट ना बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए, ना ही बहुत ज़्यादा थिक होना चाहिए, ठीक है। तो हमने यहाँ पर अप्लाई कर लिए, मेरे से यहाँ पर थोड़ा पतला हो गया था तो मैंने अगेन अप्लाई करके इसको बहुत अच्छी सी एक कवरेज दे दी है, ठीक है। और उसके बाद मैं क्या करूँगी, इसको बहुत अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी ताकि कोई भी एक्स्ट्रा मिकदार हमारी स्किन के ऊपर ना रहे, जो बाद में हमारे बेस को ताकि केकी ना करे, ख़राब ना करे। यही छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं makeup में जो है ना, बेस बनाने में सारी गेम होती है ब्लेंडिंग की। कितने अच्छे से आप अप्लाई कर रहे हो, चाहे फिर कितनी अफोर्डेबल प्रोडक्ट ही क्यों ना हो, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिल जाता है, ठीक है। कुछ लोग होते हैं उनको महंगी महंगी बेसिस के साथ भी अच्छा रिजल्ट नहीं मिल रहा होता क्योंकि उनको लगाने का तरीका नहीं आ रहा होता। तो बस आपने फोकस करना है तरीके के ऊपर। उसके बाद आपने क्या करना है, कॉम्पैक्ट पाउडर अप्लाई करना है। मैं यहाँ पर ग्लैमरस फेस का कॉम्पैक्ट पाउडर अप्लाई कर रही हूँ जो कि मेरा ख़त्म होने वाला है, वैसे ये तीसरा है जो कि मेरा ख़त्म होने वाला है। और इसको मैं भर भर के अप्लाई करूँगी, भर भर के ज़्यादा ज़्यादा अप्लाई करूँगी क्योंकि गर्मियाँ हैं और गर्मियों में अच्छे से आपने प्रेस कर करके कॉम्पैक्ट पाउडर अप्लाई करना है। जो भी एक्स्ट्रा अमाउंट लग जाएगी उसकी फ़िक्र नहीं करनी, हम डस्ट ऑफ कर देंगे, ठीक है। लेकिन पहले आपने अप्लाई अच्छे से करना है, ज़्यादा से ज़्यादा अप्लाई करना है, ठीक है जी। एक्स्ट्रा अमाउंट को हमने डस्ट ऑफ कर दिया। एंड पे आपने करना है फिक्सिंग स्प्रे दूर से और बेस को छोड़ देना है, बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाना आप। And your base is ready. So ये थे दो मेथड्स जो कि प्रोफेशनल मेथड्स हैं, बहुत ही अफोर्डेबल प्रोडक्ट्स हैं, बहुत कम कीमत प्रोडक्ट्स के साथ मैंने आपको बड़ा ज़बरदस्त मेथड शेयर किए हैं, इनको ट्राई करें। अपनी बेस बनाने के जो एक हुनर होता है ना, एक जो टेक्निक्स होती हैं उनको फॉलो किया करें, ठीक है। बाकी प्रोडक्ट कोई भी हो काम हो जाता है, बस आपको काम करना आना चाहिए। तो ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको मेरी सारी टिप्स एंड ट्रिक्स बहुत पसंद आई होंगी और आपको इसमें से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं आपसे मिलूँ किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। टिल then अल्लाह हाफिज़।